Hello friends, welcome to my channel. आज हम कुछ general knowledge के यानी कि जनरल स्टडीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की यहाँ पे बात करेंगे। ये जो आपके gk के क्वेश्चंस हैं ये हर एक एग्जाम के लिए आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो Ssc का एग्जाम हो, चाहे वो स्टेट पीसीएस के हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट का कोई एग्जाम हो, चाहे वो बैंकिंग का हो या फिर वो रेलवे का एग्जाम हो। तो ये आपके जो क्वेश्चन है ये सबके लिए इम्पॉर्टेंट है। बट उससे पहले कि हम लोग आगे क्वेश्चंस की तरफ चलें, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर भी करिएगा और हमारे चैनल को लाइक भी कीजिएगा। तो चलो देखते हैं हम हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the pH value of the human body? मानव शरीर का pH का मान क्या है? ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो इसके जो ऑप्शंस है 9.2 to 9.8, 7 to 7.8, 6.1 to 6.3, 5.4 to 5.6। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है 7 to 7.8 कि मानव शरीर का जो pH है 7 to 7.8 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो वो है, which of the following are called key industrial animals? निम्नलिखित में से किसे प्रमुख औद्योगिक जानवर कहा जाता है? ऑप्शंस हैं प्रोड्यूसर्स या उत्पादकों को, बी है टर्शियरी कंज्यूमर्स या तृतीयक उपभोक्ताओं को, सी है प्राइमरी कंज्यूमर्स या प्राथमिक उपभोक्ताओं को, या फिर नन ऑफ the these, कि इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है प्राइमरी कंज्यूमर। तो हमारा यहाँ पे जो राइट आंसर है कि प्रमुख औद्योगिक जानवर की इंडस्ट्रियल एनिमल्स किसे कहा जाता है, तो वो टर्शियरी कंज्यूमर्स को कहा जाता है, तृतीयक उपभोक्ताओं को प्रमुख औद्योगिक जानवर कहा जाता है। प्रमुख औद्योगिक जानवर वो होते हैं जो कि प्लांट बेस्ड मटेरियल को एनिमल बेस्ड मटेरियल में कन्वर्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है, which of the given amendments made it compulsory for the president to consent to the constitutional amendment bills? कि दिए गए संशोधनों में से किसने राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयकों पर सहमति देना अनिवार्य बना दिया गया है? कि जब भी कोई संविधान संशोधन का बिल पार्लियामेंट में पास हो तो ये कौन से संविधान संशोधन में कंपलसरी कर दिया गया कि जो संविधान संशोधन का बिल होगा प्रेसिडेंट को उसको असेंट देना ही पड़ेगा या फिर अपनी सहमति देनी ही पड़ेगी। तो इसमें ऑप्शन है 27th amendment bill, 29, 24, 22। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है 24th की 24वें संविधान संशोधन में ये कंपलसरी कर दिया गया कि जब भी कोई संविधान संशोधन का बिल पार्लियामेंट में आएगा तो प्रेसिडेंट को अपनी सहमति देनी ही पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है कि election to panchayat in states are regulated by, कि जो पंचायत में इलेक्शन होते हैं उनको कौन करवाता है। राज्य में पंचायतों के चुनावों को किसके द्वारा विनियमित किया जाता है, कि उनको कौन करवाता है या उनकी नियमन या रेगुलेशन कौन करता है। ऑप्शन है हमारे, पहला है ग्राम पंचायत, दूसरा है नगर निगम, तीसरा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भारत निर्वाचन आयोग, चौथा है स्टेट इलेक्शन कमीशन राज्य निर्वाचन आयोग। तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर है वो है स्टेट इलेक्शन कमीशन, कि राज्य में पंचायतों के चुनावों को स्टेट इलेक्शन कमीशन यानी कि राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। तो डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा, which of the following Himalaya regions is called Shivalik. निम्नलिखित में से किस हिमालयी क्षेत्र को शिवालिक कहा जाता है? हमारे ऑप्शन है अपर हिमालय यानी कि ऊपरी हिमालय, दूसरा है लोअर हिमालय यानी कि निचला हिमालय, सी है आउटर हिमालय यानी कि बाहरी हिमालय, फिर है इनर हिमालय यानी कि आंतरिक हिमालय। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है आउटर हिमालय यानी कि बाहरी हिमालय को शिवालिक कहा जाता है। हमारे हिमालय को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो अपर हिमालय यानी कि ट्रांस हिमालय, दूसरा है इनर हिमालय जहाँ पे हिमाचल और उत्तराखंड के पार्ट आते हैं, फिर तीसरा है आउटर हिमालय जहाँ पे कि शिवालिक का पार्ट आता है। जो ट्रांस हिमालय या अपर हिमालय उसकी सबसे ज्यादा हाइट है, फिर जो इनर हिमालय आ जाता है या फिर मिडल हिमालय आ जाता है जहाँ पे हिमाचल और उत्तराखंड है उनकी हाइट थोड़ी कम है। शिवालिक है जो कि फुट हिल वाला एरिया है जो कि आगे जाके प्लेन्स में या मैदानों में मिल जाता है। तो यहाँ पे जो शिवालिक कहा जाता है वो आउटर हिमालय को कहा जाता है। हमारा राइट आंसर यहाँ पे सी है। अगला क्वेश्चन है forming of association in India is, कि भारत में एसोसिएशन का गठन है। तो आगे हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है लीगल राइट यानी कि कानूनी अधिकार, बी है इलीगल राइट यानी कि अवैध अधिकार, सी है नेचुरल राइट यानी कि प्राकृतिक अधिकार, डी है फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार। की एसोसिएशन बनाने के लिए इनमें से हमें कौन से अधिकार दिए गए हैं? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी फंडामेंटल राइट है। एसोसिएशन का गठन करना या एसोसिएशन का फॉर्मेशन है जो हमारा फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार है, जो कि हमें आर्टिकल 19 यानी कि 19 के तहत दिया गया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा वो है the Sankhya school of philosophy was founded by. Sankhya school of philosophy, कि सांख्य स्कूल ऑफ फिलोसफी की स्थापना किसके द्वारा की गई? इसमें हमारे पास ऑप्शन है, पहला है गौतम बुद्ध, दूसरा है महिपाल, तीसरा है गोपाल, चौथा है कपिल। तो जो सांख्य स्कूल ऑफ फिलोसफी है, हमें ये पता है कि फिलोसफी के इंडिया में टोटल 6 स्कूल है, ठीक है। 6 स्कूल में से एक स्कूल है सांख्य, और सांख्य स्कूल की जो फिलोसफी दी गई है वो कपिल मुनि द्वारा दी गई है। तो सांख्य स्कूल की फिलोसफी कपिल ने दी है। इसका राइट आंसर है जो वो डी है। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है Pustas grasslands. Pustas grasslands are situated at, कि पुस्ताज घास के मैदान कहाँ पर स्थित है? हमारे ऑप्शंस हैं, पहला है साउथ अफ्रीका, दूसरा है चाइना, तीसरा है हंगरी और चौथा है यूएसए। तो पुस्ताज घास के मैदान है जो वो हमें हंगरी में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है सी, हंगरी। हंगरी है जो ये यूरोप में है, यूरोप की एक कंट्री है, यूरोप एक कॉन्टिनेंट है, ठीक है। और इसकी जो राजधानी है वो बुडापेस्ट है, बुडापेस्ट यानी कि इसकी कैपिटल बुडापेस्ट है, यहाँ इसकी राजधानी बुडापेस्ट है। तो पुस्ताज हमें हंगरी में देखने को मिलते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारा वो है right to emergency medical aid is a, आपातकालीन चिकित्सा सहायता का अधिकार क्या है? कि अगर इमरजेंसी में आपको मेडिकल की या चिकित्सा की सहायता की जरूरत हो तो वो आपको कौन से अधिकार के तहत दिया गया है? हमारा पहला ऑप्शन है लीगल राइट, कानूनी अधिकार, दूसरा है इलीगल राइट, अवैध अधिकार, तीसरा है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट यानी कि संवैधानिक अधिकार, चौथा है फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार। तो आप इससे थोड़ा आइडिया लगा सकते हो कि चिकित्सा सहायता का अधिकार क्या हो सकता है। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है डी, कि चिकित्सा सहायता का अधिकार है जो फंडामेंटल राइट है यानी कि मौलिक अधिकार है। इमरजेंसी में अगर हमें चिकित्सा सहायता चाहिए तो वो हमारा फंडामेंटल राइट है, ऐसा हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जब कोविड-19 बहुत ज्यादा फैल रहा था। तो अगला क्वेश्चन है हमारा वो है On the recommendation of which of the given committee the abolition of reservation of items for the small scale sector in industry is considered? कि दी गई समिति में से किसकी सिफारिश पर उद्योग में लघु क्षेत्र के लिए वस्तुओं के आरक्षण को समाप्त करने पर विचार किया गया है? कि उद्योग में जो स्मॉल इंडस्ट्री थी, लघु क्षेत्र के जो उद्योग थे, उनमें गवर्नमेंट ने कुछ आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन दे रखा था कि उनमें से जो कुछ प्रोडक्ट है या पदार्थ है वो गवर्नमेंट को बेचे जाएंगे, ठीक है। इसके लिए उनको अच्छा प्राइस मिलता था, तो वो गवर्नमेंट के लिए एक बाउंडेशन हो जाता था उनसे खरीदना। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई थी यानी कि समिति बनाई थी। तो उसका जो नाम था हमारे ऑप्शन है इसमें लोहिया कमेटी, दूसरा है नरसिम्हा कमेटी, तीसरा अजीत कुमार कमेटी, चौथा है आबिद हुसैन कमेटी। तो हमारी गवर्नमेंट ने जो लघु उद्योग की वस्तुओं के आरक्षण को समाप्त करने पर जो कमेटी बनाई थी उसका नाम था आबिद हुसैन कमेटी। तो इसका राइट आंसर है हमारा डी, कि लघु उद्योग क्षेत्र के आरक्षण को समाप्त करने के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई, आबिद हुसैन कमेटी। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है चेलैया समिति। चेलैया समिति is related to which of the following, कि चेलैया समिति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। तुम्हारे ऑप्शन है बैंकिंग सेक्टर, दूसरा ऑप्शन इंश्योरेंस सेक्टर यानी कि बीमा क्षेत्र, तीसरा हेल्थ सेक्टर यानी कि स्वास्थ्य क्षेत्र, चौथा टैक्स रिफॉर्म यानी कि कर सुधार। तो हमारी ये जो कमेटी बनाई गई थी चेलैया समिति, जो कि किससे संबंधित है, तो ये कर सुधार यानी कि टैक्स रिफॉर्म से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है which of the given devices is used for counting blood cells, कि दिए गए उपकरणों में से किसका उपयोग रक्त कोशिकाओं की गणना के लिए किया जाता है। कि जो हमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं ये उपकरणों के यानी कि डिवाइसेस के नेम है, तो इनके नाम है हेमेलेथोमीटर, दूसरा है स्पाइकोमीटर, तीसरा है हेमोसाइटोमीटर, चौथा है हेमोसाइटोमीटर। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो क्या हो सकता है कि हेमेलेथोमीटर, स्पाइस्कोमीटर, हेमोसाइटोमीटर और हेमोसाइटोमीटर, हेमोसाइटोमीटर। इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हेमोसाइटोमीटर यानी कि सी इसमें राइट आंसर है। और इसकी जो खोज की थी यानी कि इस प्रोडक्ट को जिसने बनाया था हेमोसाइटोमीटर को, हेमोसाइटोमीटर सी, ये राइट आंसर है। और इस प्रोडक्ट को जिसने बनाया था उनका नाम था Louis Charles Malassez, Louis Charles Malassez, इन्होंने हेमोसाइटोमीटर को बनाया था जो कि सीबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स की काउंटिंग के काम में आती है। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है which of the given compounds is used to make fire proof clothing, अग्निरोधक कपड़े बनाने के लिए दिए गए यौगिकों में से किसका उपयोग किया जाता है।
कि ऐसे कपड़े बनाने के लिए जो कि आपको ना पकड़े। तो इसके लिए हमें ऑप्शन दिए गए हैं एल्यूमिनियम क्लोराइड, सेकंड ऑप्शन है एल्यूमिनियम सल्फेट, थर्ड ऑप्शन है मैग्नीशियम क्लोराइड, फोर्थ ऑप्शन है मैग्नीशियम सल्फेट। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है बी, कि एल्यूमिनियम सल्फेट है जो फायर प्रूफ कपड़े बनाने के लिए यूज में लिया जाता है, यानी कि अग्निरोधक कपड़े बनाने में यूज में लिया जाता है। और इसका जो फॉर्मूला होता है केमिकल फॉर्मूला Al2SO4 है, एल्यूमिनियम सल्फेट का केमिकल फॉर्मूला, इससे फायर प्रूफ कपड़े बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है which of the given cities is located on the bank of river Ganga। दिए गए शहरों में से कौन सा गंगा नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शंस हैं पटना, बी है ग्वालियर, सी है भोपाल, डी है मथुरा। कि गंगा नदी के तट पर इनमें से कौन सा शहर है? तो हमारा जो राइट आंसर है वो है पटना, कि पटना गंगा नदी के तट पर है। ग्वालियर है जो ये चंबल नदी के तट पर है, ग्वालियर चंबल नदी के तट पर है। और भोपाल है जो वो इंद्रावती नदी के तट पर है। और जो मथुरा है ये यमुना नदी के तट पर है। तो पटना गंगा, ग्वालियर चंबल, भोपाल इंद्रावती और मथुरा यमुना नदी के तट पर है। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है the driving force of an ecosystem is, कि एक पारिस्थितिक तंत्र की प्रेरक शक्ति क्या है? तो इसमें हमारे ऑप्शंस है, पहला है कार्बन मोनोऑक्साइड, दूसरा है बायोगैस, तीसरा है सोलर एनर्जी, चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड। की हमारे इकोसिस्टम को या पारिस्थितिक तंत्र को चलाने के लिए सबसे जरूरी कौन सी चीज है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर है वो है सोलर एनर्जी। कि किसी भी इकोसिस्टम या पारिस्थितिक तंत्र को चलाने के लिए सोलर एनर्जी चाहिए। सोलर एनर्जी से क्या है, सबसे पहले पेड़ पौधे या फिर जो प्लांट्स हैं ये फूड बनाते हैं और उस फूड के कौन खाता है, जो कि प्लांट या पेड़ पौधों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इस तरह से पूरा हमारा जो भोजन का चक्कर है, फूड साइकिल है, वो चलती रहती है। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है which of the given is a disease caused by protozoa, कि दिए गए रोगों में से कौन सा प्रोटोजोआ के कारण रोग होता है? तो हमारे ऑप्शंस है, पहला है कैंसर, दूसरा है टाइफाइड, तीसरा है काला अजर, चौथा है चिकन पॉक्स। तो हमारा जो प्रोटोजोआ के कारण जो रोग होते हैं, तो यहाँ राइट आंसर है सी, कि काला अजर है जो वो प्रोटोजोआ के कारण होता है। इसका कौन से प्रोटोजोआ के कारण होता है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है लीशमानिया।
Leishmania parasite, Leishmania parasite. तो लीशमैनिया पैरासाइट के कारण काला अजर होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, the term Samant is usually seen in the medieval history of India about. कि सामंत शब्द आमतौर पर भारत के मध्ययुगीन इतिहास में देखा जाता है, इसका मतलब क्या है, सामंत किस लिए यूज में लिया जाता था? तो हमारे ऑप्शन है, पहला आर्टिस्ट के लिए, दूसरा है बिग लैंडलॉर्ड्स, बड़े मकान मालिक या फिर जो बड़े जमींदार थे उनके लिए, तीसरा है सर्वेंट्स, कर्मचारियों के लिए, चौथा है क्वींस यानी कि रानियों के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है बिग लैंडलॉर्ड्स, कि जो बड़े बड़े जमींदार थे जिनके पास बहुत बड़ी जमीन थी, जो आर्मी भी अपनी रखते थे और समय आने पर राजा के पास राजा की सहायता के लिए अपनी सेना को या आर्मी को भेजते थे, तो उनको सामंत कहा जाता था, बड़े बड़े जमींदारों को। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the given coins was known as Karshapana? Karshapana, which of the given coins was known as Karshapana in ancient literature? दिए गए सिक्कों में से किस प्राचीन साहित्य में कर्षपना के नाम से जाना जाता था? हमारे ऑप्शन है गोल्ड कॉइन्स, सोने के सिक्के, दूसरा ऑप्शन है ब्रॉन्ज कॉइन्स, कांस्य के सिक्के, तीसरा है पंच मार्क्ड कॉइन, पंच चिन्हित सिक्के, चौथा है आयरन कॉइन्स, लोहे के सिक्के। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है punch marked coins. Punch marked coins उनको कर्षपना कहा जाता है। तो राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है हमारा वो है digestion of food in human beings in which part of the alimentary canal? कि मनुष्य में भोजन का पाचन आहार नली के किस भाग में शुरू होता है? जैसा कि हमें पता है कि हमारी आहार नली है जो हमारे मुंह से ही शुरू हो जाती है और एक्सक्रीशन जहां से मल निकलता है वहां तक ये हमारी पूरी आहार नली है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पे ऑप्शन है, पहला है लीवर, दूसरा है किडनी, तीसरा है माउथ, चौथा है लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़ी आंत। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है सी, यानी कि माउथ या मुंह। जैसे ही हम कोई एक छोटा सा टुकड़ा भी मुंह में लेते हैं फूड का या खाने का, तो यहीं से हमारी जो लार होती है, सलाइवा होती है, उसका डाइजेशन या फिर पाचन करना शुरू कर देते हैं। तो ये हमारे फूड का जो पाचन है वो हमारे मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, when the metal reacts with dilute acid which gas is formed? जब धातु तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस बनती है?
कि धातु यानी कि मेटल जब एसिड के साथ क्रिया करेगी तो कौन सी गैस बनेगी। ऑप्शन है हमारे कार्बन डाइऑक्साइड, सेकंड ऑप्शन है हीलियम, थर्ड है नियॉन, फोर्थ है हाइड्रोजन। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है कि जब मेटल और एसिड रिएक्शन करते हैं तो हमारे हाइड्रोजन बनती है, हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। तो ये हम लोगों ने 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन किया है इस वीडियो में। अगले वीडियो में भी हम लोग 20 क्वेश्चन का डिस्कशन।